हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल study platform पे। आज के वीडियो में बात करेंगे डिफेंस एंड strategic studies के टॉप एमसीक्यू के बारे में, जिसे आप सैन्य विज्ञान कहते हैं, जिसे आप मिलिट्री साइंस कहते हैं। बीए बीएससी दोनों के लिए वीडियो रहेगा, फिफ्थ सेमेस्टर के सेकंड पेपर के लिए वीडियो रहेगा, ठीक है। सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, साठ प्लस एमसीक्यू मैंने इस वीडियो में लिए। एमसीक्यू नहीं, वन वर्ड क्वेश्चन आप कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एमसीक्यू बनाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, इसलिए मैंने वन वर्ड में ही सारे आंसर लिख दिए। आप एमसीक्यू बनाना चाहें तो खुद से बना सकते हैं। इसको कह सकते हैं, जैसे ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किसने कहा पड़ोसी ही सबसे बड़ा शत्रु होता है, तो मैंने आंसर लिख दिया यहाँ पे कौटिल्य। आप इसके लिए तीन ऑप्शन और लिख सकते हैं, तो उसमें से एक आंसर टिक कर सकते हैं कौटिल्य, ठीक है। मैंने बस वन वर्ड में लिख दिया है, थोड़ा मेरे आसानी के लिए, मेरे को ज़्यादा और ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े इसमें, इस वजह से मैंने वन वर्ड में ही सारा आंसर लिख लिया है। तो आप इन्हीं को अच्छे से देखेंगे, और एक पॉइंट में मैंने तीन चार पॉइंट कनेक्ट करके रखे हैं, तो साठ से ज़्यादा ही पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी चलूँगा, आप मेरी सारी बातों को सुनते चलेंगे। देखो, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे करा है, किसने कहा पड़ोसी ही सबसे बड़ा शत्रु होता है? किसने कहा था पड़ोसी ही सबसे बड़ा शत्रु होता है? आंसर कर देंगे कौटिल्य ने कहा था। यहाँ पड़ोसी की हम पड़ोसी राष्ट्र की बात कर रहे हैं, ठीक है, जैसे कि हमारे पड़ोस में है चीन और पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे करा है, भू स्ट्रैटेजी शब्द किन दो शब्दों से मिलकर बना है? भू स्ट्रैटेजी शब्द किन दो शब्दों से मिलकर बना है? आंसर कर देंगे भू प्लस स्ट्रैटेजी, भू यानी कि भूमि और स्ट्रैटेजी का मतलब होता है युद्ध नीति। स्ट्रैटेजी का मतलब नीति होता है, लेकिन मिलिट्री साइंस में हम पढ़ रहे हैं तो इसको युद्ध नीति के नाम से जानेंगे, ठीक है। युद्ध नीति को युद्ध कौशल भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, युद्ध में विजय हेतु धरातल की बनावट का प्रमुख स्थान है। युद्ध में विजय हेतु धरातल की बनावट का प्रमुख स्थान है, किसने कहा था? सुन त्ज़ु ने कहा था। देखो हम यहाँ पे ना क्या पढ़ रहे हैं, नेशनल सिक्योरिटी ऑफ इंडिया। आपके पेपर का नाम क्या है? नेशनल सिक्योरिटी ऑफ इंडिया, इसकी बात कर रहे हैं। तो हम इंडिया के भूगोल की भौगोलिक क्षेत्र के बारे में विशेष रूप से यहाँ पे बात करेंगे, क्योंकि हम भारत की सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे देखो सबसे पहले भारत का हम भौगोलिक स्थल यहाँ पे जानने का प्रयास करेंगे। भारत का क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर का है? तो भारत का जो क्षेत्रफल है ना, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का है। इसको मोबाइल नंबर के जैसे याद कर लेंगे, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है। इसी पॉइंट में एक पॉइंट और देखेंगे, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा राष्ट्र है। देखो ये क्वेश्चन आपसे इस तरह से एमसीक्यू में पूछ सकता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का आ, कौन से स्थान पर आता है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व के किस स्थान पर आता है? तो आंसर कर देंगे सातवें स्थान पर आता है, ठीक है। आप इस तरह से एमसीक्यू बनाने की कोशिश करेंगे। और देखो ये नेक्स्ट पॉइंट इसमें आ रहा है कि विश्व की कुल भूमि का 2.4% भारतीय क्षेत्र है, यानी कि 2.4% जो है भारत का जो भूमि है वो विश्व की 2.4% है, यानी कि विश्व की जितनी भी भूमि है उसका जो है 2.4% जो क्षेत्र है वो भारत के पास है, ठीक है, ऐसे आप कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत की स्थलीय सीमा कितनी है? तो भारत की स्थलीय सीमा हो जाएगी पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर की, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपसे कह रहा है भारत की तटीय सीमा कितनी है? भारत की तटीय सीमा कितनी, आंसर कर देंगे इकसठ किलोमीटर की, ठीक है, छः हज़ार सौ किलोमीटर की, यानी कि इकसठ किलोमीटर की भारत की तटीय सीमा हो जाएगी। अगर इसमें हम, अगर इस सीमा में हम भारत के सभी द्वीप समूह को मिला लेते हैं, द्वीप समूह सहित कुल तटीय सीमा कितनी हो जाती है, तो आंसर कर देंगे सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर भारत की कुल तटीय सीमा हो जाएगी। जैसे अंडमान निकोबार द्वीप समूह हो जाता है आपका, और जितने भी छोटे छोटे द्वीप समूह हैं उन सभी को मिला लिया जाए तो आपकी जो कुल तटीय सीमा हो जाएगी सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर की कुल तटीय सीमा हो जाएगी, याद रखेंगे। इसी पॉइंट में नेक्स्ट पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, भारत की कुल सीमा कितनी है, भारत की स्थल सीमा और तटीय सीमा कुल मिलाकर कितनी सीमा है, आंसर कर देंगे बाईस हज़ार सात सौ सोलह सोलह दशमलव छः किलोमीटर की भारत की कुल सीमा हो जाएगी, ठीक है। आपको इस पीडीएफ में देखने में थोड़ा दिक्कत आ रहा होगा तो आप एक काम करना, मेरे टेलीग्राम पे इस पीडीएफ को मैं डाल दूंगा, आप वहां से इस पीडीएफ को निकाल के जूम करके अच्छे से आप सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं, ठीक है। और मैं सारी चीज़ें आपको बोल रहा हूँ तो आप उन पर ज़रा ध्यान देंगे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत की उत्तर दक्षिण कितनी है, उत्तर दक्षिण लंबाई कितनी है, भारत की उत्तर दक्षिण लंबाई होगी तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर, ठीक है। भारत की उत्तर से लेकर दक्षिण तक जो लंबाई है वो कितनी है, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर की, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपसे कह रहा है भारत की पूर्व पश्चिम चौड़ाई कितनी है, भारत की पूर्व से पश्चिम तक जो चौड़ाई है वो कितनी है, आंसर कर देंगे दो हज़ार दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर, ठीक है। दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर भारत की पूरब पूर्व पश्चिम चौड़ाई हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत कितनी तरफ से समुद्र से घिरा है, भारत कितनी तरफ से समुद्र से घिरा है, आंसर कर देंगे तीन तरफ से समुद्र से घिरा है, पूर्व पश्चिम दक्षिण, ठीक है। आप सभी को सारी बातें पता है, पूर्व में बंगाल की खाड़ी हो जाएगा, पश्चिम में अरब सागर हो जाएगा, दक्षिण में हिंद महासागर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत चीन के बीच की सीमा रेखा को किस नाम से जाना जाता है, तो भारत और चीन के बीच जो सीमा रेखा है उसको मैकमोहन रेखा के नाम से जाना जाता है, जिसकी कुल लंबाई तीन हज़ार चार सौ अठासी किलोमीटर हो जाएगी, ठीक है। मैकमोहन रेखा पर जो भारतीय सैन्य बल स्थित रहता है वो हो जाता है I T B P, Indo Tibet border police force, ठीक है। मैंने फर्स्ट पेपर में जो क्वेश्चन कराए थे ना वो भी काफ़ी रिलेटेड इस टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस उस वीडियो में भी आपको देखने को मिलेंगे। अगर उन वीडियो को आपने अच्छे से देखा होगा तो इस पेपर में भी काफ़ी हेल्प करेंगे वो क्वेश्चंस आपके लिए, ठीक है। इस बात को भी याद रखिएगा। मैकमोहन कौन, मतलब कि देखो यहाँ पे ध्यान देना ज़रा, मैकमोहन चीन की सीमा से लगने वाले भारत के राज्य कौन से हैं, यानी कि मैकमोहन रेखा से लगने वाले भारत के राज्य कौन से हैं, आंसर कर देंगे यहाँ पे, यहाँ पे कश्मीर नहीं होगा, यहाँ लद्दाख हो जाएगा। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, टोटल कितने राज्य हो जाएंगे, पांच राज्य हो जाएंगे। आपसे ये पूछ सकता है कि भारत, भारत के कितने राज्य जो हैं चीन की सीमा से आ, क्या करते हैं, सीमा साझा करते हैं या फिर स्पर्श करते हैं, यानी कि चीन की सीमा को छूते हैं। भारत के कितने राज्य चीन की सीमा को छूते हैं? आंसर कर देंगे पाँच राज्य हो जाएंगे। कौन कौन से राज्य हो जाएंगे? लद्दाख हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। आपसे क्वेश्चन ये भी कह सकता है कि चीन की सीमा से लगने वाला भारत का सबसे, मतलब कि चीन की सीमा से सबसे लंबी सीमा साझा करने वाला भारत का कौन सा राज्य है? तो यहाँ पे आप इसको आंसर कर देंगे अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। यहाँ पे आप आंसर कर देंगे अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। ऐसे पाकिस्तान का भी पूछ सकता है, बांग्लादेश का भी पूछ सकता है, नेपाल का भी पूछ सकता है, भूटान का भी पूछ सकता है, ठीक है, म्यांमार का भी पूछ सकता है आपसे। तो आपको सारी चीज़ आप देख लेंगे। अगर मैं कुछ नहीं करा पाता हूँ तो आप सारे क्वेश्चन आप अपने पास से ज़रूर देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत पाकिस्तान के बीच बीच सीमा रेखा को किस नाम से जाना जाता है? भारत पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा को किस नाम से जाना जाता है? आंसर कर देंगे रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है, जिसकी कुल लंबाई 3323 किलोमीटर की हो जाएगी। और भारत पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा रेड क्लिफ है, रेड क्लिफ रेखा पर जो भारतीय सैन्य बल रहता है उसको बोलते हैं बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रहता है वो बीएसएफ रहता है। भारत और बांग्लादेश के सीमा पर जो रहता है वो आपका बीएसएफ रहता है, यानी कि दोनों मुस्लिम राष्ट्र के बीच में कौन सा रहता है? बीएसएफ रहता है, ठीक है, बीएसएफ फोर्स रहती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है रेड क्लिफ रेखा से लगने वाले भारत के राज्य, रेड क्लिफ रेखा से लगने वाले भारत के राज्य कौन से हो जाएंगे? जम्मू कश्मीर हो जाएगा, पंजाब हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा, राजस्थान हो जाएगा, लद्दाख हो जाएगा, ठीक है। कितने राज्य हो जाएंगे? एक दो तीन चार पाँच राज्य हो जाएंगे, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है बंगाल बांग्लादेश कब अस्तित्व में आया था? बांग्लादेश कब अस्तित्व में आया था, यानी कि बांग्लादेश को बांग्लादेश का नाम कब मिला था? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है। उससे पहले उसको पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, हम सभी इस बात को जानते हैं। बांग्लादेश और भारत की सीमा रेखा की कुल लंबाई कितनी है? बांग्लादेश और भारत की कुल सीमा रेखा की लंबाई कितनी? आंसर कर देंगे चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की, और सबसे लंबी सीमा साझा करता है, ठीक है। बांग्लादेश जो है भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है, इस बात को याद करेंगे। इसका नाम भी रेड क्लिफ रेखा के नाम से इसको जाना जाता है और बीएसएफ के जवान ही यहाँ पे तैनात रहते हैं, ठीक है। पाकिस्तान की सीमा रेखा को भी रेड क्लिफ के नाम से जाना जाता है, बांग्लादेश की सीमा रेखा को भी रेड क्लिफ के नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश की सीमा पर भी बीएसएफ रहती है और पाकिस्तान की सीमा पर भी बीएसएफ रहता है, ठीक है। हम भारत की तरफ से बात कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है बांग्लादेश की सीमा से भारत के कौन से राज्य लगते हैं? बांग्लादेश की सीमा से भारत के कौन से राज्य लगते हैं? आंसर कर देंगे पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, आसाम, ठीक है। कितने राज्य हो जाएंगे? पांच राज्य हो जाएंगे, याद रखेंगे। पश्चिम बंगाल जो है आपका बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है नेपाल की सीमा से लगे लगने वाले भारत के राज्य कौन से हैं? नेपाल की सीमा से लगने वाले भारत के राज्य कौन से? आंसर कर देंगे सिक्किम, पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है। कितने राज्य हो जाएंगे? एक दो तीन चार पाँच, पाँच राज्य हो जाएंगे, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है आ, सीमा की कुल लंबाई कितनी है? सीमा की कुल लंबाई कितनी है इसकी?
सत्रह इक्यावन यानी कि सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की कुल लंबाई रहती है, ठीक है। सीमा पर स्थित बल रहता है एस एस बी, ठीक है। सीमा पर स्थित बल रहता है एस एस बी। यहाँ पे दो एक पॉइंट और याद रखिएगा, नेपाल और भूटान पे जो बल स्थित रहता है वो रहता है आपका एस एस बी। पाकिस्तान और बांग्लादेश पे जो बल रहता है उसका नाम है आपका बी एस एफ, ठीक है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। और एक पॉइंट और याद रखेंगे, उत्तर में भारत का मित्र देश हो जाएगा, ठीक है, उत्तर में भारत का मित्र देश हो जाएगा नेपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भूटान के साथ लगने वाले भारत के राज्य, भूटान के साथ लगने वाले भारत के कौन कौन से राज्य हो जाएंगे? अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, असम हो जाएगा, सिक्किम हो जाएगा, पश्चिम बंगाल हो जाएगा। कितने राज्य हो जाएंगे? चार राज्य हो जाएंगे, याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, इसी इसी क्वेश्चन में नेक्स्ट पॉइंट आपसे कह रहा है, आ, सीमा की कुल लंबाई कितनी है? तो सीमा की कुल लंबाई हो जाएगी छः सौ निन्यानवे किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपसे इसी पॉइंट में कह रहा है कि सीमा पर स्थित बल रहता है, तो सीमा पर स्थित बल रहता है S S B. S S B का याद रखना, भूटान और नेपाल पे जो बल रहता है उसका नाम है एस एस बी। पाकिस्तान और बांग्लादेश की सीमा पर जो बल रहता है उसका नाम है बी एस एफ, ठीक है। इन दोनों पॉइंटों को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है म्यांमार के साथ लगने वाले भारत के राज्य हैं, तो म्यांमार के साथ लगने वाले भारत के राज्य हो जाएंगे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड। कितने राज्य हो जाएंगे? चार राज्य हो जाएंगे। भूटान और म्यांमार के साथ कितने राज्य सीमा स्पर्श करते हैं? चार राज्य स्पर्श करते हैं, इतना इतना याद रखना, ठीक है। बाकी सभी के साथ अभी हमने पाँच पाँच राज्य देख लिए हैं, ठीक है। म्यांमार के साथ भारत की कुल सीमा जो है वो कितनी लंबी है, आंसर कर देंगे सोलह सोलह तैंतालीस, यानी कि एक हज़ार छः सौ तैंतालीस किलोमीटर की म्यांमार के साथ भारत जो है सीमा साझा करता है, इस बात को याद रखिएगा। सीमा पर स्थित बल रहता है असम राइफल, ठीक है। असम राइफल रहता है कहाँ पे? म्यांमार की सीमा पर, म्यांमार और भारत की सीमा रेखा पर जो है बल रहता है असम राइफल रहता है, इस बात को याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे करा, अफगानिस्तान से लगने वाला राज्य है या फिर यूनियन टेरिटरी हो जाएगा आपका एक मात्र लद्दाख, ठीक है। अफगानिस्तान से जो सीमा साझा करता है वो हो जाएगा आपका लद्दाख, जो मात्र एक राज्य है, ठीक है। पाक अधिकृत कश्मीर जिसको हम बोलते हैं, 106 किलोमीटर की सीमा साझा करता है, जिसको डूरंड रेखा के नाम से हम जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे करा, पानी की पट्टी किस रेखा को कहा जाता है? तो पानी की पट्टी जो है सर क्रीक रेखा को कहा जाता है, याद रखेंगे। यह भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत से लगी एक रेखा है, ठीक है। भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत से लगी एक रेखा है जो पानी की पट्टी पे खींची गई, ठीक है। कक्ष विवाद और 1965 का भारत पाकिस्तान के युद्ध का कारण थी, ठीक है। जो सर क्रीक रेखा है वो कक्ष विवाद और 1965 का भारत पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था उसके युद्ध का कारण थी सर क्रीक रेखा, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भारत और चीन के बीच स्थित मैकमोहन रेखा का निर्धारण कब हुआ था? भारत और चीन के बीच स्थित मैकमोहन रेखा का निर्धारण कब हुआ था? आंसर कर देंगे 1912 से 1914 तक चले शिमला समझौते के कारण इस रेखा का जो है निर्धारण हुआ था, निर्माण हुआ था, कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भारत के उत्तर में स्थित पड़ोसी देश कौन से हैं? भारत के उत्तर में स्थित पड़ोसी देश कौन से हैं? तिब्बत, वर्तमान चीन, नेपाल, भूटान, ठीक है। आपको अपने देश की सारी भौगोलिक स्थिति पता होनी चाहिए सिक्योरिटी की दृष्टि से, तो आपको ये सारे पॉइंट ना बहुत महत्वपूर्ण है, आपको सारे पॉइंट देखने हैं, एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है। अगर आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो टेलीग्राम से जाके पीडीएफ डाउनलोड कर लो, वहाँ से आप आराम से जूम कर करके देख सकते हो। और अगर नहीं दिख रहा तो मैं जो बोल रहा हूँ उसको आप अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है। और मैं इससे ज़्यादा क्या हेल्प कर सकता हूँ आपकी, बताओ, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत के उत्तर पश्चिम के पड़ोसी देश कौन से हैं? भारत के उत्तर पश्चिम के पड़ोसी देश हो जाएंगे आपके पाकिस्तान, अफगानिस्तान। एक पॉइंट और याद रखिएगा, पाकिस्तान जो है भारत के, भारत के साथ आ, क्या कहते हैं समुद्री सीमा भी साझा करता है, ठीक है। आगे मैंने पॉइंट लगाया, वहाँ पे आपको मैं समझा दूंगा थोड़ा। नेक्स्ट पॉइंट आपसे कह रहा है भारत के पूर्व में स्थित पड़ोसी देश कौन से हैं? तो भारत के पूर्व में स्थित हो जाएंगे बांग्लादेश, म्यांमार, ठीक है। एक पॉइंट आपसे कह सकते हैं भारत के पूर्व में यानी कि सबसे पूर्व में कौन सा देश है, तो आंसर कर देंगे म्यांमार, ठीक है। बांग्लादेश से भी आगे है म्यांमार, याद रखिएगा, ठीक है। एक पॉइंट और याद रखिएगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है वो केंद्र शासित प्रदेश है जो पूर्व में स्थित है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में स्थित है, ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है पश्चिम में भारत की समुद्री सीमा से लगे पड़ोसी देश कौन से हैं? पश्चिम में भारत की समुद्री सीमा से लगे पड़ोसी देश कौन से हैं? देखो भारत जो है ना तीन तरफ से समुद्र से घिरा है, पश्चिम, दक्षिण, पूरब। पश्चिम, दक्षिण, पूरब तीन तरफ से समुद्र से घिरा है। तो समुद्री सीमा साझा करने वाले देशों के बारे में भी हमें जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि नौसेना के जरिए भी हम पे अटैक हो सकता है, तो सुरक्षा की दृष्टि से सभी महत्वपूर्ण हो जाता है आपके लिए जानना, ठीक है। देखो अभी हम बात कर रहे हैं पश्चिम, पश्चिम में भारत की समुद्री सीमा से लगे पड़ोसी देश हो जाएंगे आपका पाकिस्तान, ठीक है। ये ये समुद्री सीमा अरब सागर में है। अरब सागर से लगी भारतीय सीमा की सुरक्षा कौन करता है? भारतीय नौसेना करती है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट पॉइंट आपसे कह रहा है पूर्व में भारत की समुद्री सीमा से लगे पड़ोसी देश हैं, तो पूर्व में भारत की समुद्री सीमा से लगे देश हो जाएंगे आपका बांग्लादेश और आपका म्यांमार, ठीक है। बांग्लादेश और म्यांमार आपकी पूर्व में भारत की समुद्री सीमा से लगे देश हो जाएंगे। बांग्लादेश के बारे में आप जान लीजिए, इसकी समुद्री सीमा बंगाल की खाड़ी से मिलती है। आ, बंगाल की खाड़ी से सभी बंगाल की खाड़ी से लगी भारतीय समुद्री सीमा की सुरक्षा जो है भारतीय नौसेना करती है, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है इसी पॉइंट में कि इस जो म्यांमार की सीमा है इसकी समुद्री सीमा जो है हिंद महासागर से लगती है। म्यांमार की जो समुद्री सीमा है हिंद महासागर से लगती है, यहाँ की सुरक्षा भी भारतीय नौसेना करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है दक्षिण पूर्व में स्थित भारतीय समुद्री सीमा से लगे राष्ट्र, दक्षिण पूर्व में, अभी ना हम दक्षिण की बात कर रहे हैं ना अभी हम पूर्व की बात कर रहे हैं। देखो ये आपका भारत है, ये आपका दक्षिण है, ये आपका पूर्व है। ना अभी हम दक्षिण की बात कर रहे हैं ना हम पूर्व की बात कर रहे हैं, हम दक्षिण पूर्व की बात कर रहे हैं, हम इस एरिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। दक्षिण पूर्व में दक्षिण पूर्व में स्थित भारतीय समुद्री सीमा से लगे राष्ट्र कौन से हो जाएंगे? आंसर कर देंगे थाईलैंड, इंडोनेशिया, श्रीलंका, ठीक है, ये तीन राष्ट्र हो जाएंगे। इनके बारे में आप जान लें थोड़ा सा। इंडोनेशिया, इसकी सीमा जो है हिंद महासागर से लगती है। इंडोनेशिया की जो सीमा है हिंद महासागर से लगती है, इसकी सुरक्षा भारतीय नौसेना करती है। थाईलैंड जो है इसकी सीमा जो है हिंद महासागर से लगती है, इसकी सुरक्षा भी भारतीय नौसेना करती है। श्रीलंका, इसकी सीमा भी, इसकी समुद्री सीमा भी हिंद महासागर से लगती है, इसकी सुरक्षा भी, इसकी सुरक्षा जो है भारतीय तट रक्षक बल करता है, ठीक है। श्रीलंका की जो समुद्री सीमा है उसकी सुरक्षा करता है भारतीय तट रक्षक बल, Indian coast guard. Indian coast guard का काम क्या होता है कि सिर्फ निगरानी करना, एक तरह से युद्ध नहीं लड़ता है, ठीक है। जो इंडियन कोस्ट गार्ड है वो युद्ध नहीं लड़ता है, वो सिर्फ निगरानी करता है कि स्थिति कैसी चल रही है। अगर यहाँ पे युद्ध की स्थिति कभी भविष्य में उत्पन्न होती है तो भारतीय नौसेना ही यहाँ पे युद्ध लड़ेगी, ठीक है। कोस्ट गार्ड का काम होता है सिर्फ निगरानी करना, गार्ड से आप समझ रहे होंगे कि गार्ड का काम क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है दक्षिण पश्चिम में स्थित भारतीय समुद्री सीमा से लगे देश हैं। तो दक्षिण पश्चिम में, दक्षिण अभी देखो भारत है, ये आपका दक्षिण हो जाएगा या आपका पश्चिम हो जाएगा। दक्षिण पश्चिम में लगे भारतीय समुद्री सीमा से देश हो जाएगा आपका मालदीव, ठीक है। इसकी सीमा जो है हिंद महासागर से लगती है, इसकी सुरक्षा भी भारतीय नौसेना करती है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत के साथ जल और थल दोनों सीमा साझा करने वाले राष्ट्र। अभी आपने पढ़ लिया थल सीमा साझा करने वाले राष्ट्र और समुद्री सीमा साझा करने वाले राष्ट्र। अभी आप उन राष्ट्रों को देख लीजिए जो भारत के साथ जल और थल दोनों ही सीमा साझा करते हैं, यानी कि एक ही देश है जो थल सीमा भी साझा करता है और समुद्री सीमा भी साझा करता है। तो सबसे पहले नंबर पे आपको यहाँ पे आ जाएगा पाकिस्तान। जो पाकिस्तान है आपका थल सीमा भी साझा करता है और जल सीमा भी साझा करता है, यानी कि समुद्री सीमा भी साझा करता है। उत्तर पश्चिम में ये आपका जो है समुद्री सीमा साझा करता है जो अरब सागर में है, ठीक है। बांग्लादेश जो है आपका पूर्वी सीमा साझा करता है जो बंगाल की खाड़ी में है, ठीक है। म्यांमार आपका पूर्वी सीमा साझा करता है जो कि बंगाल की खाड़ी में स्थित है, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत और श्रीलंका को कौन सी जल संधि जोड़ती है या फिर कौन सी जल संधि अलग करती है, आप कुछ भी कह सकते हैं। भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी जल संधि है, कौन सी जल संधि इन दोनों को अलग करती है या फिर इनको जोड़ती है, तो पाक जल संधि, ठीक है, पाक जल संधि याद रखेंगे। भारत के तमिलनाडु राज्य और श्रीलंका के जाफना जिले के बीच स्थित है। पाक जल संधि जो है भारत के तमिलनाडु जिले और श्रीलंका के जाफना जिले के बीच स्थित है, याद रखेंगे। यहाँ पे आपके 31 क्वेश्चन हो चुके हैं, 32 से जो है मैं नेक्स्ट पार्ट में स्टार्ट करूँगा। वीडियो ना बहुत बड़ा हो जाएगा तो मैं दो पार्ट इसके मैं कर दे रहा हूँ, तो आप पार्ट टू के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना और मैं शाम तक इसका अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो ठीक है, मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक।